नमस्कार, बहुत स्वागत आप सभी का। Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं कीर्ति दीक्षित। पच्चीस मई यानी कि आज से नौतपा का दौर शुरू हो गया। नौतपा के समय लोगों को भीषण गर्मी का सामना करना पड़ता है। madhya pradesh Chhattisgarh में मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है। दरअसल नौतपा शब्द नौ दिनों तक पड़ने वाली भयानक गर्मी के समयकाल को कहा जाता है। पच्चीस मई से तीन जून तक नौतपा का दौर रहेगा। इन नौ दिनों में तापमान बहुत ऊपर पहुंच जाएगा। तो अगले नौ दिनों तक भीषण गर्मी पड़ेगी और नौतपा की शुरुआत आज से हो चुकी है। नौतपा यानी कि नौ दिनों तक तापमान में बहुत ज्यादा वृद्धि देखने को मिलेगी। तो madhya pradesh और छत्तीसगढ़ दोनों ही राज्यों में नौतपा की गर्मी अपना कहर बरपाती हुई नजर आएगी। तापमान में उछाल देखने को मिलेगा और इस वजह से लोगों को गर्मी बहुत ज्यादा परेशान कर सकती है। साल के ये नौ दिन सबसे ज्यादा गर्म बताए जाते हैं और इस वजह से लोगों को ये सलाह दी जाती है कि अपने आप को गर्मी से बचाएं, तमाम तरह के जो उपाय हैं उनका इस्तेमाल करें, अपने आप को ढक करके बाहर निकलें और ठंडे पेय पदार्थों का सेवन करें। ये तमाम ऐसे उपाय हैं जिनको इस्तेमाल करने की जरूरत है। madhya pradesh में नौतपा के पहले दिन लोगों का हाल बेहाल है। भीषण गर्मी में लोगों का घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो रहा है। सड़कों पर सन्नाटा पसरा हुआ है। भोपाल में बयालीस डिग्री तापमान दर्ज किया गया। लोग गर्मी से बचने के लिए अलग अलग उपाय कर रहे हैं। मौसम विभाग ने आने वाले दिनों में लू चलने का अलर्ट जारी किया है।
भोपाल भट्टी बन गया है क्योंकि नौतपा के पहले दिन ही गर्मी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। भोपाल में टेम्परेचर यानी तापमान बयालीस डिग्री सेल्सियस के पार पहुंच गया है। ग्वालियर में गर्मी की गर्जना हो रही है। समूचे madhya pradesh में गर्मी के चलते लोगों की मुश्किलात बढ़ गई है। सड़क पे आप देखेंगे तो राजधानी भोपाल का सबसे व्यस्तम सड़क है। यहाँ पर आपको इक्का दुक्का वाहन नजर आएंगे, सन्नाटा पसरा नजर आता आ रहा है क्योंकि गर्मी लोगों को विचलित कर रही है। मौसम विभाग का जो पूर्वानुमान है वो एमपी में गर्मी बढ़ाने वाला है और गर्मी से बचने के लिए लोग अलग अलग जतन करते नजर आ रहे हैं। और ये राजधानी भोपाल का सबसे व्यस्त मार्ग की तस्वीरें मेरे सहयोगी रजत दुबे आपको दिखा रहे हैं। क्या नाम भाई साहब आपका?
अमित जैन।
अमित भाई, आज नौतपा का पहला दिन है, गर्मी तो भीषण हो गई।
अरे बहुत तेज गर्मी है भैया, खड़े होते नहीं बन रही है।
छांव चाहिए, बिना छांव के तो
छाँव चाहिए, बिना छाँव के काम ही नहीं हो रही है, पेड़ के नीचे खड़ा होना पड़ रही है।
क्या क्या काम धंधा करते हैं?
मैं ऑटो चलाता हूँ भैया,
सवारी तो दिख नहीं रही है, कोई सड़क पे आ नहीं रहा, तो कम सवारी मिल रही है क्या?
अभी छोड़ के आ रहा हूँ, छोड़ के आ रहा हूँ सवारी को। सवारी कम मिल रही है गर्मी की वजह से, निकल ही नहीं रही है कोई बाहर।
क्यों? गर्मी की वजह से। और जो निकलता है वो ऑटो में आने से बच रहा होगा, लपट लग रही होगी।
हाँ, लपट लग रही।
मैं देख रहा था आप भी एक दुकान पर नींबू पानी पी रहे थे, यही एक सहारा है क्या गर्मी में?
हाँ, नींबू। हाँ, यही सहारा है।
जैन साहब परेशान हैं और जो धंधा चलाते हैं, नींबू पानी का ठेला चलाते हैं, उनका क्या नाम है? क्या नाम भाई साहब?
कासिम कासिम।
कासिफ, धंधा कैसा चल रहा है?
धंधा तो थोड़ा ज़्यादा है, मतलब गर्मी ज़्यादा है तो लोग बाग ज़्यादा पीना पसंद कर रहे हैं। ये नींबू पानी, केरी पाना, जंजीरा ज़्यादा पसंद करते हैं लोग बाग पीना।
हम्म हम्म
वैसे धंधा भी अच्छा है गर्मी के कारण।
भोपाल भोपाल में इस बार ज्यादा गर्मी पड़ रही है।
हाँ, ज़्यादा गर्मी है, पहले से ज़्यादा गर्मी है अभी।
अच्छा, आज नौ तपे का पहला ही दिन है और सड़क ऐसे लग रहा है निकलना दूभर हो रहा है।
हाँ बिल्कुल, हमें उन लोगों की रोड पार जाने की, कोई सामान लेने जाने की इच्छा नहीं हो रही। हम खुद छाँव में बने खड़े रह, रहते हैं, यहीं पर ही हिलते नहीं हैं बिल्कुल। सारी सामान पहले से ही व्यवस्था करके रखे, वहाँ रोड उस पार नहीं जाना क्योंकि बहुत तेज़ गर्मी, गर्म हवा भी चल रही है।
हम्म
लोग बाग यहाँ पर रुकते हैं, ठंडा पीते हैं, पानी पीते हैं, थोड़ा खड़े होते हैं, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं।
सूरज की तपिश बढ़ गई है, लोगों को, लोगों की मुश्किलात ये सूरज की तपिश यानी रोशनी बढ़ा रही है। हर कोई छांव ढूंढ रहा है क्योंकि सूरज के सामने आने से अब लोग डर रहे हैं। नौतपा के पहले दिन ही ऐसा आरंभ हुआ है गर्मी का कि लोग इस प्रचंड गर्मी से परेशान नजर आ रहे हैं। भोपाल भट्टी बन गया है तो ग्वालियर में गर्मी की गर्जना चल रही है। लोग गर्मी से बचने के लिए अलग अलग जतन करते नजर आ रहे हैं। कैमरामैन रजत दुबे के साथ प्रमोद शर्मा, जी मीडिया, भोपाल।
राजधानी भोपाल में गर्मी से राहत देने के लिए नगर निगम चौराहों पर पानी का छिड़काव कर रहा है। ट्रैफिक सिग्नल समेत अलग अलग जगह पर एंटी फॉगिंग मशीन से छिड़काव किया जा रहा है। लोगों को भीषण गर्मी और लू से राहत देने की कोशिश की जा रही है। राजधानी में तापमान चालीस डिग्री के पार पहुंच चुका है। तो गर्मी से राहत देने के लिए पानी का छिड़काव किया जा रहा है। आपको बता दें कि नगर निगम चौराहों पर पानी का छिड़काव कर रहा है। और खबर भोपाल से है, जहां गर्मी के चलते हवाई सेवा भी प्रभावित हुई है। ज्यादा तापमान के चलते देरी से फ्लाइट्स उड़ रही हैं और राजा भोज एयरपोर्ट पर एक घंटे प्लेन खड़ा रहा। प्लेन में अनाउंसमेंट कर यात्रियों को जानकारी दी गई है।
ये आ, हमारी फ्लाइट डिले इसलिए है
तापमान कम होने पर हैदराबाद के लिए उड़ान भरी जाएगी।
परफॉर्मेंस काफ़ी हद तक रिस्ट्रिक्टेड हो जाती है। उसकी वजह से हम केवल एक अमाउंट का ही वेट ले जा सकते हैं,
तो तापमान के चलते फ्लाइट्स भी देरी से उड़ान भर रही हैं। आपको बता दें कि राजा भोज एयरपोर्ट पर भी फ्लाइट एक घंटे की देरी से उड़ान भरती नजर आई।
इंक्रीज कर सकते हैं। आपका साथ चाहते हैं, आपकी सुविधा के लिए हमने एसी पार्किंग भी लगाया हुआ है।
और अब हम आपको सात तस्वीरें अलग अलग हिस्सों से दिखाएंगे कि आखिरकार गर्मी किस तरह से कहर बरपा रही है। भोपाल की तस्वीर है, उज्जैन, शाजापुर, रतलाम, मुरैना, सागर, दुर्ग, ये अलग अलग हिस्सों की तस्वीरें हैं जहां पर नौतपा का सितम लोगों पर कहर बरपा रहा है। गर्मी लोगों को बहुत ज्यादा परेशान कर रही है और ये नौ दिन लोगों के लिए बेहद परेशान करने वाले, बेहद चिंताजनक रहने वाले हैं, क्योंकि गर्मी का सबसे ज्यादा भीषण रूप इन नौ दिनों में देखने को मिलेगा। चाहे भोपाल की बात करें, उज्जैन की बात करें, शाजापुर, रतलाम, दुर्ग, सागर, मुरैना, लगातार यहां पर गर्मी से राहत पाने के लिए छिड़काव किया जा रहा है पानी का। इसी के साथ ही आपको बता दें कि लोग पेयजल पदार्थों का ज्यादा से ज्यादा सेवन करते नजर आ रहे हैं। तो सागर की आप तस्वीर देखिए, यहां पर भी पानी का छिड़काव किया जा रहा है। शाजापुर में मई के महीने में पिछले दो साल की तुलना में ज्यादा गर्मी पड़ रही है। शहर का तापमान चालीस से पैंतालीस डिग्री के बीच दर्ज किया गया। नौतपा के आखिरी दिन बारिश होने की संभावना है। वहीं लोगों को गर्मी से बचने की अपील की गई है। ज्यादा मात्रा में शीतल जल और जूस का सेवन करें। रायसेन में नौतपा का पहला दिन खूब तपा और सड़कें दूर दूर तक सुनसान रहीं। जिले का तापमान चवालीस डिग्री के पार पहुंच गया है।
रायसेन जिले में भी नौ तपा का असर देखा जा रहा है। सड़कें सुनसान हैं और लगभग चवालीस से ज़्यादा डिग्री टेम्परेचर यहाँ पर रिकॉर्ड किया गया है। और हम आपको बता दें कि यह है सब्जी की दुकान। यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से सब्जियां खराब हो रही हैं, जिस कारण से उसके रेट भी यहाँ पर बढ़ गए। क्या स्थिति है सब्जी की?
सब्जी बहुत ख़राब हो रही है गर्मी के कारण। और टमाटर चालीस रुपये किलो हो गया है।
हाँ।
टमाटर भी बहुत ख़राब हो रहा है, डिस्पोट होता है, मतलब फंसू कर छोड़ने लगता है।
हाँ।
और मिर्ची भी सूख रही है बहुत ज़्यादा, मतलब सब्जी बहुत ज़्यादा ही सूख रही है। ये देखो गोभी भी सूख जाती है ज़रा में, मतलब गर्मी का तापमान बहुत है।
हाँ हाँ। तो देखिए, गर्मी का टेम्परेचर जो है ज़्यादा है, इस कारण से सब्जियां भी खराब हो रही हैं। कई सब्जियां खराब होने के कारण यहाँ पर सब्जियों के दाम भी बढ़ गए हैं। Rajkishore Soni, Zee Media, Raisen.
Ujjain में महाकाल मंदिर में श्रद्धालुओं का गर्मी से राहत के लिए इंतजाम किया गया है। मंदिर परिसर को ठंडा रखने के लिए पानी का छिड़काव किया गया। परिसर में बिछे कारपेट को भी पानी से लगातार गीला किया जा रहा है। नंदी हॉल में कूलर लगाए गए हैं। मंदिर परिसर को ठंडा रखने के लिए दस कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई गई है। और मुरैना में नौतपा का पहला दिन लोगों को गर्मी से बेहाल करता नजर आया। जिले में पारा पैंतालीस डिग्री के पार पहुंचा। भीषण गर्मी से परेशान लोग घरों से बाहर निकलना नहीं चाह रहे हैं।
साहब, गर्मी का कितना तापमान बढ़ रहा है साहब?
गर्मी तो इतनी भयंकर है कि चला नहीं जा रहा है, आदमी के पास मतलब पीने के लिए पानी भी नहीं है। और इसके लिए प्रशासन को सोचना चाहिए।
घर से बाहर कैसे निकल रहे हो?
घर से बाहर तो तौलिया बांध के, रूमाल बांध के, स्वाबी बांध के निकलना पड़ रहा है।
दुर्ग में नौतपा के पहले दिन भीषण गर्मी का कहर देखने को मिला। जिले का पारा तैंतालीस डिग्री के पार पहुंच गया और ऐसे में लोग परेशान नजर आए हैं। गर्मी से राहत के लिए अलग अलग उपाय कर रहे हैं।
दुर्ग जिले में लगातार गर्मी का कहर जारी है, टेम्परेचर बढ़ रहा है। टेम्परेचर आज तिरालीस डिग्री के लगभग पहुंच चुका है, जिसको लेकर अब जिला प्रशासन ने एडवाइजरी जारी कर दी है। एडवाइजरी कुछ इस तरह की है कि यदि बहुत आवश्यक कार्य हो तो ही आप घर से निकले, अनावश्यक घर से ना निकले और पानी या तरल पदार्थ जैसे चीज अपने साथ जरूर रखें। तो वहीं स्वास्थ्य विभाग ने भी अस्पताल में काउंटर बढ़ा दिए हैं और लोगों से अपील की जा रही है कि अनावश्यक घर से बाहर ना निकले। आने वाले समय में टेम्परेचर और भी बढ़ सकता है। Hitesh Sharma, Zee Media, Durg.
तो madhya pradesh और छत्तीसगढ़ के अलग अलग हिस्सों में नौतपा किस तरह से लोगों को परेशान कर रहा है, इसको जानने की कोशिश करेंगे। हमारे संवाददाता जुड़ गए हैं प्रमोद शर्मा भोपाल से, रायपुर से राजेश निषाद हमारे साथ जुड़े हैं और करतार हमारे साथ मुरैना से जुड़ गए हैं। सबसे पहले प्रमोद, भोपाल की बात करें तो नौतपा का पहला दिन किस तरह से लोगों के लिए परेशानियां लेकर के आया?
देखिए, समूचे madhya pradesh की यदि मैं बात करूं भोपाल के साथ साथ, तो शहर शहर गर्मी का कहर देखा जा रहा है। पहले ही दिन नौतपा में ऐसा प्रचंड गर्मी का आरंभ हुआ है कि भोपाल भट्टी बन गया है, ग्वालियर में गर्मी की गर्जना है और मुरैना में तो देखिए मन मारने वाला देखिए सूरज की रोशनियां तपिश बिखेर रही हैं। लोग घरों से बाहर नहीं निकल रहे। इस वक्त भी जब मैं लाइव दे रहा हूं तो सूर्य की किरणें बेचैन कर रही हैं। चेहरा ऐसे लग रहा है जैसे बर्न कर रहा है, सड़क पर निकलना दूभर हो रहा है। राजधानी भोपाल समेत madhya pradesh के समूचे हिस्सों में आगामी दिनों में तीव्र जो लू पड़ने के अलर्ट मौसम विभाग ने जाहिर किए हैं।
जी
देखिए, लोगों को ये गर्मी सताएगी क्योंकि भोपाल अमूमन यहाँ एक्सट्रीम कुछ नहीं होता है, सर्दी गर्मी या फिर बारिश, लेकिन इस बार भोपाल में गर्मी जलाने वाली पड़ रही है, बॉडी बर्न हो रही है पहले दिन। अभी भी मुझे सड़क पर आभास हो रहा है कि चेहरा ऐसे लग रहा है कि मानो देखिए चेहरा जल रहा हो। और आप ऐसे ग्रामीण क्षेत्र पे आप देखेंगे तो वहां पर भीषण गर्मी पड़ रही है। ग्वालियर चंबल में तो गर्जना चल रही है और ये प्रचंड गर्मी लोगों के लिए मुसीबत बनती जा रही है।
हम्म
मौसम विभाग ने एडवाइजरी जारी की है, यदि जरूरी नहीं है तो बेवजह घरों से ना निकलें।
बिल्कुल, मैं लौटूंगी आपके पास प्रमोद। राजेश, रायपुर की बात करें तो यहां पर तापमान कितना ज्यादा है, अलग अलग हिस्सों की अगर बात करते हैं संपूर्ण छत्तीसगढ़ को लेकर के?
आ, बिल्कुल इसी तौर पे देखिए, राजधानी रायपुर समेत समूचे छत्तीसगढ़ में तपिश बहुत ज्यादा है। हालांकि यदि टेम्परेचर की हम बात करें तो राजधानी रायपुर में टेम्परेचर चालीस डिग्री के आसपास दर्ज किया जा रहा है। वहीं कल दुर्ग में सर्वाधिक टेम्परेचर जो है वो दर्ज किया गया था, तिरालीस डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान जो है वो दर्ज किया गया। और देखिए आज नौतप्पा का आज पहला दिन है और पहले दिन कहीं ना कहीं राजधानी वासियों को उमस का सामना करना पड़ रहा है। देखिए मैं जिस जगह पे मौजूद हूं ये मरीन ड्राइव है, ये वो इलाका है जहां ये कुछ ठेले हैं, देख सकते हैं आइसक्रीम की दुकानें लगी हुई है जो पूरी तरह से अभी खाली है। वजह ये है चूंकि तपिश इतनी ज्यादा है, उमस इतनी ज्यादा है कि लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकल रहे हैं। कुछ लोग मौजूद भी हैं तो वो भी जो यहाँ आसपास जो काम करने वाले लोग हैं, कुछ इस तरह के जो लोग हैं वो मौजूद हैं। फिलहाल कुछ लोग जो हैं उनसे हम बातचीत करेंगे, चूंकि नौतप्पा का आज पहला दिन है। किस तरह का नौतप्पा का आज पहला दिन देखने को मिल रहा है आप लोगों को?
बहुत गर्मी भैया, बहुत बेदम गर्मी, उमस ही उमस रहा दिन भर।
अच्छा, आज पूरे दिन उमस रहा।
बहुत ज़्यादा चिपचिपा बादल जरूर, मतलब धूप नहीं है, बट गर्मी का जो एहसास है बहुत ज़्यादा और बहुत तगड़ा रहा है।
या आप कैसे महसूस कर रहे हैं गर्मी, किस तरह से देख रहे हैं?
गर्मी है, बहुत गर्मी है भैया, बहुत ज़्यादा।
बहुत गर्मी है।
हाँ, बहुत गर्मी, कूलर पंखा भी काट नहीं कर रहा है। हाँ।
अच्छा, तो ये देख सकते हैं कूलर और फैन भी काम नहीं कर रहा है, लेकिन ये मरीन ड्राइव इलाका है, यहाँ बड़ी तादाद पे जो लोग हैं उनका आना जाना लगा रहता है, लेकिन उमस इतनी ज्यादा है कि लोगों का आना कम हो चुका है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल, ये वो एरिया है जहां पर ज्यादातर लोग मौजूद रहते हैं, लेकिन फिर भी अभी पूरी तरह से सन्नाटा यहां पर देखने को मिल रहा है।
ये देख सकते हैं आइसक्रीम का ये ठेला है, ये भी मायूसी के साथ।
मैं लौटूंगी आपके पास राजेश। करतार, मुरैना की बात करें तो मुरैना में क्या स्थिति है, लोग कैसे परेशान हो रहे हैं और कैसे अपने आप को सुरक्षित रख रहे हैं गर्मी से?
देखिए, नौतपा वो दिन होती है, इन दिनों में जो सूर्य की तपिश है डायरेक्ट होती है, वहां जो किरणें डायरेक्ट आती है, जिसके चलते जबरदस्त जो गर्मी है उसका असर पूरे खासा देखने को मिल रहा है।
हम्म
चंबल कोतवाली अंचल में हालात ऐसे हैं, तापमान पैंतालीस डिग्री तक पहुंच रहा है। आगामी दो तीन दिनों की बात की जाए तो छियालीस से सैंतालीस डिग्री पहुंचने की संभावना है मौसम विभाग ने जताई है। यहाँ लोग काफी परेशान है, उनको घरों से निकलने में तक में दिक्कत हो रही है। शाम के पौने छह बज रहे हैं, लेकिन इस समय भी ऐसा लग रहा है कि पता नहीं कितनी बड़ी जो एकदम से लौ है वो दौड़ रही हो। लोगों से बात करेंगे।
हम्म
अच्छा, गर्मी में कैसे हालात बने हुए हैं यहाँ?
बिल्कुल निश्चित तौर पर गर्मी में इस तरह बहुत भयंकर और भयानक हालात बने हुए हैं। जैसा कि अभी लोग हीट वेव से नहीं निकल पाए जब तक नौतापा चालू हो गई। तो नौतापा में आप देख रहे हो जैसे जैसे ढल रही है, लोग घर से निकलना चालू कर रहे हैं। अभी से कुछ घंटे पहले तक ये रोड है जो पूरी सूनी थी, लोग ठंडे का सहारा ले रहे हैं, गन्ना का जूस पी रहे हैं, कहीं कुछ पी रहे हैं। तो लोगों को वास्तव में इस बार गर्मी का बड़ा कड़ा कड़ाई से सामना करना पड़ रहा है।
निश्चित तौर पर लोगों का भी कहना है कि बड़ी मुश्किल से घरों से निकलते निकलने के बाद जितने भी प्रिकॉशंस हैं वो बरतने का काम भी यहाँ पे कर रहे हैं।
बिल्कुल
जी।
बिल्कुल, नौतपा लोगों को परेशान यहां पर कर रहा है। चंद्रशेखर, रतलाम की क्या तस्वीरें हैं, यहां पर टेम्परेचर कितना पहुंचा अभी तक?
जी देखिए, नौ तपा है आज से, लेकिन इस गर्मी का असर इसलिए नहीं समझ में आएगा क्योंकि ये नौ तपा के पहले ही जो यहाँ पर तपन काफी तेज थी। जो तापमान है वो पैंतालीस डिग्री के पार रतलाम में पहले से ही था, छियालीस डिग्री कल रहा है।
हम्म
आज जो है शाम का वक्त है और दोपहर में कुछ बादल हुए, इस वजह से टेम्परेचर कुछ कम हुआ होगा, लेकिन ये पैंतालीस से नीचे तो नहीं गया होगा, ये जरूर है, क्योंकि गर्मी इतनी तेज है कि जो लोग हैं वो काफी परेशान हैं। देखिए, मार्केट में हम लोग पहुंचे थे, वहां पर लोगों ने बताया कि व्यापार जो है वो ठप होने की स्थिति में है, क्योंकि स्थिति ये बन रही है कि जो लोग हैं वो घर को बाहर नहीं निकल रहे हैं और यदि निकल भी रहे हैं तो गर्मी इतनी है कि वो दुकान पर रुकने की स्थिति में नहीं है।
हम्म जी।
दुकान जो व्यापारी हैं उनको ये जो व्यवस्था करना पड़ रही है कि जो पूरा बाजार है वो ग्रीन नेट से जो है ढक दिया गया है, ताकि वहां पर जो ग्राहक पहुंचे तो वो कुछ देर छांव मिलने की वजह से उन दुकानों पर पहुंच सके।
जी
इसके अलावा जो जूस सेंटर है, हम आपको दिखाते हैं कि वहां पर जो है लोग पहुंच रहे हैं और अपनी जो है इस गर्मी से राहत पाने की जो है कोशिश में लगे हुए हैं। देखिए लगातार जो है।
बिल्कुल, जूस सेंटर पर लोग जरूर पहुंच रहे हैं ताकि गर्मी से उन्हें राहत मिल सके। फिलहाल बहुत शुक्रिया आप सभी का तमाम तस्वीरें पहुंचाने के लिए।